नमस्कार दोस्तों, InFocus Civil Academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जहां एक तरफ है सचिवालय में समीक्षा अधिकारी की ग्रुप बी की गजटेड ऑफिसर की पोस्ट जैसा आकर्षण, तो वहीं उसके बरक्स दूसरी तरफ है 11 लाख फॉर्म, पहाड़ जैसा सिलेबस और महज 50 दिन का समय। जाहिर सी बात है कि चुनौती अपने आप में बहुत बड़ी है, परंतु ध्यान यह भी रखना होगा कि ऐसा संयोग जिसमें बिना ओ लेवल के रिक्वायरमेंट वाली आरओ की वैकेंसीज एआरओ से कहीं ज्यादा है, यह अपने आप में दुर्लभ है। और सनद रहे कि आपने साल भर जितना भी कुछ, जो भी कुछ मेहनत की है, पढ़ाई की है, किंतु एग्जाम के नजदीक के 2 महीने अपने आप में बेहद अहम और कारगर सिद्ध होते हैं। ऐसे में आज के अपने इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि अब चूंकि 50 दिन का समय शेष है तो इतने बड़े सिलेबस को कैसे हम लोग कवर कर सकते हैं। जाहिर सी बात है कि काफी सारी चीजें आपको पढ़नी होंगी और काफी सारी चीजें छोड़नी होंगी। क्या पढ़ना है, कितना पढ़ना है, कहां से पढ़ना है, इन सभी को प्रत्येक विषय के प्रत्येक टॉपिक के आधार पर हम लोग आपको एक्सप्लेन करेंगे। परंतु उसके साथ-साथ आपको आज के इस वीडियो में मैं बताना चाहता हूं कि हमारा ये जो 50 हार्ड डे चैलेंज नाम का एक नया इनिशिएटिव जो कि कंप्लीटली फ्री है, ये क्या है, क्या इसके फीचर्स हैं, इन सभी विषयों पर हम लोग आज बात कर रहे होंगे। यदि एक निचोड़ के रूप में मैं आपको बताऊं तो कुल मिलाकर यदि आप चाहते हैं कि अंतिम 50 दिनों में बिना किसी भटकाव के परीक्षोपयोगी सभी महत्वपूर्ण टॉपिक्स का कम से कम 3 बार रिवीजन करना, तो हमारा यह 50 हार्ड डे चैलेंज प्रोग्राम आपके लिए सर्वथा उपयुक्त है, क्योंकि इसे हम लोग अब पिछले 20 दिनों की कड़ी मेहनत के बाद अपने विभिन्न विषयों के सभी शिक्षकों के साथ मिलकर के उनके तमाम अनुभवों के निचोड़ को शामिल करके और यूपीपीएससी के लेटेस्ट एग्जाम पैटर्न को प्रॉपरली एनालाइज करने के बाद प्रत्येक विषय के प्रत्येक टॉपिक पर तमाम बहस मुबाहिसों के बाद इसको हम लोगों ने तैयार किया है। और केवल तैयार नहीं किया है बल्कि इसका प्रायोगिक तौर पर परीक्षण भी कराकर देख चुके हैं, उसके बाद ये हम लोग आपके समक्ष ला रहे हैं। यही कारण है कि पिछले 20 दिनों से हम लोग यूट्यूब से नदारद थे, क्योंकि इसे तैयार करने में काफी जद्दोजहद, कश्मकश का सामना करना पड़ा है। क्या है ये 50 हार्ड डे चैलेंज प्रोग्राम? तो देखिए, 50 हार्ड डे चैलेंज प्रोग्राम अपने आप में 50 दिनों में RO ARO prelims की एक ऐसी डेडिकेटेड डिजाइन तैयारी है जिसमें किसी भी हालत में prelims को निकलवाने की ताकत है। और इसको इस प्रकार से डिजाइन किया गया है कि इससे आपकी जो डेडिकेटेड तैयारी है वो बिना किसी भटकाव के एकदम समर्पित और लक्षित तैयारी की ओर अग्रसर हो सके।
समझते हैं इसमें क्या-क्या इसके फीचर्स हैं। तो देखिए, सबसे पहले जब हमारा ये प्रोग्राम जो शुरू हो रहा है 19 तारीख से, यानी आगामी मंगलवार से इस मंगल कार्य का हम लोग शुभारंभ करेंगे। और क्या-क्या होगा उसमें, तो उसमें देखिए सबसे पहले तो आपको यहां पर डेली डिटेल्ड स्टडी प्लान मिलेगा, यानी कौन सा टॉपिक आपको किस दिन पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, कितना पढ़ना है, ये सभी बातें उसमें बताई जाएंगी। कहां से पढ़ना है यह भी आपको बताया जाएगा। उसके साथ-साथ आपको फ्री टेस्ट सीरीज यहां पर कंडक्ट कराई जाएगी, जिसमें डेली बेसिस पर भी टेस्ट होंगे। जब कोई विषय कंप्लीट हो जाएगा तो उसका सेक्शनल टेस्ट भी होगा और अंत में फुल लेंथ टेस्ट भी होगा। और ये सब कुछ होगा बिल्कुल निःशुल्क हमारे ऐप पर। InFocus Civil Academy नाम का ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है, वहां से ये सभी चीजें संचालित होंगी। इसके अलावा यहां पर आपको मिलेंगे बहुत ही फिल्टर्ड यानी छने हुए डेडिकेटेड NOTES. ये NOTES पूरे विषय के ना होकर के बल्कि बहुत ही संक्षिप्त और सारगर्भित होंगे, यानी उतने ही होंगे जो आपके 50 दिन में पढ़ने लायक हों। उसके अलावा कुछ कुछ पेजेस के रूप में होंगे। तो ऐसे में आपकी बहुत ही फिल्टर्ड कंटेंट यहां आपको, आपको मिलेगा और यह भी बिल्कुल निःशुल्क। उसके बाद यदि बात करें तो यहां पर जो कोर subjects हैं, जिनको मैं कोर सब्जेक्ट की संज्ञा देता हूं, यानी ऐसे सब्जेक्ट जिनका इस परीक्षा में खास तौर पर वेटेज ज्यादा है, उसकी हम लोग सेपरेटली फ्री CLASSES भी चला रहे होंगे यूट्यूब चैनल पर लाइव के माध्यम से। उसके अलावा देखिए तो यहां पर आपको एक dedicated strict time table follow कराया जाएगा। वो टाइम टेबल स्ट्रिक्ट इस लिहाज से होगा कि वहां पर आपके लिए किसी भी प्रकार की अनियमितताओं की कोई गुंजाइश नहीं होगी, कोई स्थान नहीं होगा। ये अपने आप में काफी हार्ड टाइम टेबल होगा। हार्ड चैलेंज का नाम इसीलिए दिया गया है क्योंकि यदि आप जॉब पर हैं तो आप छुट्टी ले सकते हैं, यदि आप ऑलरेडी पढ़ाई कर रहे हैं तो अपने किसी एक ऐसे कोने को पकड़ सकते हैं जहां पर आप इस चैलेंज के माध्यम से अपने आप को चैलेंज कीजिए। वहां पर यदि आप अच्छा, अच्छा करेंगे तो आप पुरस्कृत होंगे और बुरा करेंगे तो दंडित होंगे। कुछ ऐसी व्यवस्था हम लोग आपके समक्ष लेकर आ रहे हैं। उसके अलावा यदि आप देखेंगे तो ये हमारे एग्जाम पैटर्न जो यूपीपीएससी का है उस पर फुली बेस्ड है। उसके जो लेटेस्ट एग्जाम पैटर्न है उसको पूरी तरीके से एक एक चैप्टर वाइज हम लोग एनालिसिस करके फिर आपके सामने बताएंगे कि किस चीज को कहां से पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, कितना पढ़ना है। ये सारी स्वतंत्रता भी इसमें आप पर होगी, यानी ये जो टाइम टेबल होगा वो अपने आप में फ्लेक्सिबल भी होगा कि उससे आपका भी टाइम टेबल बाधित ना हो, किंतु उसके हिसाब से आप उसको फ्लेक्सिबल करके मैनेज कर सकते हैं।
उसके अलावा इस पूरे प्रोग्राम के माध्यम से हम लोग यह इंश्योर करेंगे कि आपका जितना भी टॉपिक्स हैं, जो भी RO ARO prelims के लिहाज से इंपॉर्टेंट है, उसको कम से कम 3 बार रिवाइज कर दिया जाए। उसके बाद उस पर तमाम सारे टेस्ट के माध्यम से अपनी नॉलेज को भी टेस्ट कर लीजिए और इस प्रकार आपका ये जो prelims का, अ, prelims की जो इतनी बड़ी चुनौती है उसको आप लोग किसी भी हल में इस समस्या से निजात पा सकें, इस चुनौती से निजात पा सकें और अंततः अपने इस प्री एग्जाम में सफल हो सकें। इसलिए यह एक प्रोग्राम एक तरह से पूर्णतः समर्पित और लक्षित प्रोग्राम है जो कि आपकी इस तैयारी को धार देगा, आपकी तैयारी को सुचारू बनाएगा और आपको तमाम प्रकार के भटकावों से बचाएगा कि जो भी गैर वाजिब गैर जरूरी चीजें आप लोग पढ़ते हैं वो आपको नहीं पढ़नी है और अंतिम 50 दिनों में किन बेहद जरूरी चीजों को कंप्लीट करना है वो सभी बातें इसमें शामिल रहेंगी। इससे आगे की जानकारी के लिए हमारे अगले वीडियो में आप लोग बने रहिएगा, वहां पर आप इसे देख सकते हैं। यह एक ऐसा पाथवे है जिसके माध्यम से आपकी यह तैयारी बहुत ही गाइडेड तौर पे होगी। तो जैसा मधुशाला में कहा भी गया है कि मदिरालय जाने को घर से चलता है पीने वाला, किस पथ से जाऊं असमंजस में है वह भोला भाला। अलग अलग पथ बतलाते सब, पर मैं यह बतलाता हूं, राह पकड़ तू एक चला चल पा जाएगा मधुशाला। तो हमें मधुशाला नहीं पानी है, बल्कि मधुशाला के सेंस में हमें RO ARO का prelims क्लियर करना है। और prelims क्लियर करने के लिए मेरा यह दावा है कि हमारा यह 50 हार्ड डेज चैलेंज प्रोग्राम, यदि आप इस चैलेंज को स्वीकार करने का मादा रखते हैं तो निश्चित तौर पर आप इस तैयारी में काफी बेहतर सिद्ध हो सकते हैं। उम्मीद है आप लोग इसे ज्यादा से ज्यादा पसंद करेंगे, शेयर करेंगे, जिससे हम लोगों को भी यह प्रोत्साहन मिले कि हम लोग इसमें ज्यादा से ज्यादा गिव अवेज कर सकें, ज्यादा से ज्यादा आप लोगों के साथ में समर्पित हो सकें। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।